देखे फ्रेंड्स, आज हम एक मीडि ड्रेस बनाएगे, विद कोर्ट कॉलर, तो देखे, यह इसकी साइज है, तो फ्रेंड्स देखे, छेस्ट हमारे पास 34 तयार है, 4 प्लस करेंगे, तो 38 हो जायेगा, आगी का हिस्ता 19 लेंगे, कमर हमारे पास 28 है, 4 प्लस करेंगे, 32 हो जा जाएगा और 13 हमारे पास 14 हैं उसमें हम एक बढ़ाएंगे तो 15 हो जाएगा जो भी कॉलर वाले कपड़े होते हैं उसमें बढ़ाए जाता है और इसकी चोली की लंबाई हमारी 15 है कि दिजाइन हमारा कुछ परकार है कि यह देखी यह तो हमारे दोनों आर्म हो लो गए और यह देखी यह हमारी चोली फ्रंट से यहां बटन लगेंगे यह देखिए और यह इसका घेर आएगा यहां कमर पे बेल्ट बनेगी और फ्रेंस देखिए कोट कॉलर रहेगा यह इस तरह का कॉलर आएगा हमारा कुछ इदेखिए एक साइड से इसी तरह दूसरे साइड से स्लीब्लेस है आप चाहें तो स्लीब्स लगा सकते हैं और तो फ्रेंट्स अब यह मैंने 1.5 मिटर कपड़ा लिया है और यह 1.5 मिटर अर्ज का ही कपड़ा है तो अब हम कटिंग शुरू करते हैं अब हम अपने पूरे कपड़े को देखो यह सीधे को अंदर और उल्टे को बाहर करेंगे तो उससे पहल कपड़े को पहले थट्टी नापेंगे कि फ्रेंड्स हम इसको इस तर करके थट्टी नापेंगे कपड़ा हमने पूरा खोल लिया है यह देखिए यह हमने कि यह देखिए हमने तीस पे निशान लगाया अब हम इस कपड़े को यह देखिए इस तर करके मोड़ेंगे फेंट्स हमने इस कपड़े को मोड़ दिया अब हमने ये देखी यहां से यहां यह देखे, पूरा थटी लिया यह देखी, यहां पर हमारा थटी पूरा आया है उसके बाद अब यह यह लम्बाई तो हमारे पास आ गई अब हमें चोड़ाई कितने लेनी है तो friends, देखिए हमारे पास 34 chest है, तो 34 का half हमें चोड़ाई लेनी है, तो देखिए हम 17 इंच चोड़ाई लेते हैं, यह देखिए, यह हमने 17 इंच चोड़ाई ली और लेने के बाद हम इसे पकड़ेंगे और यह देखिए, इस तरह फूल्ड करेंगे, देखिए friends, ऐसे करके यह पूरा हमारे पास 17 इंच आ गया है, यह देखिए, यह पूरा 17 इंच है, अब हमें क्या करना है, तो हमारी कमर यह देखिए, कमर के पास हमारे पास 16 आया है, यह देखिए 28 कमर थी, 4 प्लस किया, 32 हो गया, तो यह देखिए हमारे पास 16 आया है, तो य यह देखिए फ्रेंड्स यह हमने तिरच्छा मिलाया अब हम इसकी सीधी साइड नापेंगे कितनी है तो देखिए इधर से 30 है इधर भी 30 रखके जो यह एक्सट्रा आएगा उसकी हम यह गोलाई कर देंगे फ्रेंड्स निशान हमारे लग गए है अब हम देखिए यहाँ पर हम यह देखिए यहाँ depress हमारा शीक्ощмा एट रखके यह हमारे पास त्यार है अब हमें यहाँ पने 2,5 मारे यह चाहीं लुए हम इसे काटेंगो अब हमारा कट चुका है अब हमारे पास यह देखिए साइड से यह पूरा एक डेड़ मीटर का कपड़ा बचावा है पूरी लंबी पट्टी बची है अब हम आगे का पोर्शन बाद में काटेंगे पहले हम पीछे का पोर्शन काटेंगे तो देखते हैं जहां पर हमारे चॉली की लंबाई हमारे पास 15 है हम इसमें एक बढ़ा के लेंगे तो लेकर पहले इतने कपड़े को अलग कर लेते हैं यह देखिए अब फ्रेंट्स देखिए कोट कॉलर बनाएंगे हम तो उसके लिए हमारे को सबसे पहले चोली काटते समय तीन इंच हमें एक्स्ट्रा इस तरह रखना पड़ेगा है ये देखी यह तीनाइंज की हमैं पट्टेंगे है थो देखेए फ्रेंड़ यह तीनाइज की पट्टे रखी उसके बाद यह जो हमने चोली के लिए पर्पडा शख़के रखेंगे हैं है कि आप हमारी पंदरा तय यार थी तो सोला होने चाहिए कि एक्स्ट्रा रखा अब हम इस पे अपने ड्राफ लगाते हैं तो देखिए तीरा हमारे पास कोदा था हम एक बड़ाकी पंदरा लिया तो पंदरा का आधा फेंड्स स्फ यहां लेंगे और साड़े साथ ही यहां लेंगे यह देखिये यह बराबर लिया जाएगा और यह देखिए चोडाई 19 तो साड़े नो ले लेते हैं उन्निस का अधा और सीधा निशान लगाएंगे अभी फिटिंग के टाइम पर फिटिंग डालेंगे यह देखिए और यहां पर फ्रेंट्स एक इंच की तिर्छी शेव देंगे तीरे की यह हमारा ड्राफ लग गया है अब हम इसे काटते हैं देखिए फ्रेंट्स ज्यादा तर मेरे पास कुश्चन आते हैं कि आप चेस्ट के अंदर चार क्यूं बढ़ाते हैं तो देखिए फ्रेंट्स जब हम इस कपड़े को चार तह में रखेंगे तो 1 by 4th plus 1 1 by 4th chest plus 1 लेंगे तो आंसर फ्रेंट्स 19 ही आएगा जब आप 34 को 4 से डिवाइड करेंगे तो 8.5 आजाएगा प्लस वन करेंगे तो 9.5 हो जाएगा और आंसर 19 ही आएगा जो चीज को हम चारते हैं में फोल्ड करते हैं तो उसको हम 4 से डिवाइड करते हैं जब हम इसे खोल के बनाते हैं तो 2 से डिवाइड करते हैं तो फ्रेंट्स ये कोट कॉलर का मैं अभी सीलूंगी तो मैं आपको द तो देखिए वन बाय फोर्थ चेस्ट प्लस वन तो हमें इसकी उचाई लेनी है और यहां से 3.5 इंच इसकी लंबाई लेनी है और हम इस जगा पे अब जैसे ब्लाउज में प्लेट डालते हैं बिल्कुल उसी परकार दो प्लेटे डालेंगे पिछे के एरिये में अब एक्स्ट्रा पट्टी रखी थी तो फ्रेंड्स देखिए मैंने इसमें 6 इंच चोड़ाई और जितनी मेरी चोली की लंबाई है उतना एक फ्यूस पेपर काटा और दोनों के उपर चिपका दिया देखिए इधर भी और यह भी दोनों साइड में चिपका दिया अब फ्रें जाने के बाद अब हमेंक गला देखिना है कि कि दे गले की चुडाई हमें वन बाइट की ट्वैल लेनिया है और यहां भी इतनी, अभी मैं गला काटते से मैं आपको दिखाऊंगी, अभी फिलहाल में आपको जितना गला रखना है, जैसे मैं आँलो मेरे को 7 इंच का गले की लंबाई रखनी है, वहां तक रखके इसको हम इस तरह अटेच कर देंगे, बंद कर देंगे, सात रखना चाहें वैसे फ्रेंड्स ये जो है थोड़े बड़े रहें तो ज्यादा अच्छे लगते हैं तो मैं इसे साथ से थोड़े बड़ा कर लेती हूँ ताकि पहनावा थोड़ा अच्छा लगी देखे 8 लग लेती हूँ अब हम क्या करेंगे इस तरह करके इसको इस तरह दबा लेंगे और इधर आके इसको इस तरह दबा लेंगे यह फ्रेंड्स आपका कॉलर बहुत ही सुंदर बनेगा अब बनने के बाद यह देखिए जब यह दोनों हिस्से इस तरह हो जाएंगे यह देखिए तो हम इन दोनों हिस्तों पे इस तरह सलाह लगा देंगे यह देके फ्रेंड्स नीचे मैंनी सलाह लगा लगा दिये अब हम गला काटेंगे तो हमारे पास 34 चेस्ट है तो देखे मैं आपको दिखाते गूं। यह देखे, 34 हमारे पास चेस्ट है, तो 34 को हम 12 से डिवाइट करेंगे, तो जो हमारा आंसर आएगा, उसे हम यहां लेंगे, यह देखे, और इतना ही हम यहां लेंगे, यह देखे, यह लिया, और यहां पर हमारा आधा इंच सिलाई में जाएगा, इसले हम इसको आधा इंच बढ़ा लेते हैं तो देखे फ्रेंट्स 1 by 12 हमने इधर लिया और 1 by 12 प्लस आधे इंच हमने इधर लेके यह देखे इस तरह करके एकदम चकोर भी नहीं बनाना एकदम गोल भी नहीं बनाना इस तरह करके खड़ीशी शेप दीनी है तो देखा मैं काटती हूं यह देखे इस शीज शेप करके वी शेप बनादेंगे तो भी गला सही ने आयेगा घब सी घ्क डयाओगे यह देक्षिया हलकी सी इस तरह तरह शेप मेरी यह दुत कूर्ड़ को आखे चुकी है और मैंने जैसे सिंपल अभी मैंने पीछे की तरह प्लेट डाली खिए हम इसके ठीरे जोड लेके फ्रेंड्स दोनों तरफ के तीरे सिल गए है अब तीरे सिलने के बाद एक आन्दर मैंने इस पट्टी को ऐसे अटैच नहीं किया है इसे मैंने खुला ही छोड़ दिया है तो अब हम इसके पीछे का गला काटेंगे यह देखिए इस तरह तीरे से तीरे को मिलाएंगे औ तो बहत हलका छहा बिलकूल मामूलिस सा वैसे दो जैंड़ इसको में पीछे का गला थोड़ा तीर थोड़ा होता है म्यारी इस तरह लेंगे और फिर हम इसमें तरह कट निशान लगाएंगे और फ्रस्वर्ण्स देखी इस गले को हम आपस में इस तरह मिलाएंगे ये सारे हमने मिला ली अब हम गले की चोडाईни नापने के लिए हम सबसे पहले यहां पर यह देखे आगे की तरफ इस तरह दौ इंच छोड़ेंगे यह देखी इस तरह रखेंगे इधा updates यहां से यह देखें, दो इंच छोड़ेंगे और दो इंच पे एक कट का निशान लगाएंगे यह देखिए, मैंने कट का निशान लगाया, अब इसके पीछे की जगान आपेंगे, कितनी बची है हमारे पर, तो यह देखिए, यह 7 बचे है, तो इसका मतलब 14 इंच का मारा कोलर कटेगा, अफ्रेंस पहले हम इस पेपर पिकाटेंगे कोलर को, तो देखे, यह चोड़ाई का यह दो दो इंच लेगे, तो यह दो इंच हमारा कहा Derek, कि जग हमने निशान च्ट लिगा यह दो दो इंच लिए, और यहां पर 1 by 12 प्लस 1.5 इंच तो 2.8 तो हमारा 12 से भाग कर काया चेस्ट को और उसमें हम 1.5 इंच और बढ़ा देंगे तो फ्रेंट्स देखे हमारी कुछ इस तरह गोलाई आ जाएगे अब हम इसे काटते हैं यह देखे यह कॉलर हमारा इस परकार कटेगा अब फ्रेंट्स इसको मैं अपने फ्यूस पेपर पर यह देखे यह मेरा फ्यूस पेपर है इस पर मैं काट लूँगी और कपड़े की आडी धारी पर जैसे यह तो हमारे पास सीधा खड़े में बन रहा है और हम आडी धारी मतलब की अपने कॉलर को अपने जो बचावा कपड़ा है उस कुछ इस्तरह रखके चिपकाऊं तो बढ़े Memphis, मैंने अड़ी धारी के ऊपर यह देखी, इस कबड़े पे यह मैंने अपने फ्यूस्पेपर, चिपका दी है अब चिपकाने के बाद अभी हम इसे काटेंगे नहीं, पैले हम इसे सिल लेते हैं ताकि यह डित नहीं तो यह देखी, यहां से सिलेंगे अब हम इसे इसी परकार गोलाई में काटेंगे अब देखे फ्रेंड्स कॉलर हमारा सीधा हो चुका है अब हम इस तरह करके कट लगाएंगे यह देखे यह कट लगाया और अब हम अपनी चोली मर भी कट लगाएंगे यह देखे यह कट हमारा लगावा है अब हम इसे रख के सिलते हैं यह देखे फ्रेंड्स यह वाला हिस्ता देखे जिसमें हमने पेपर चिपकाया है वो नहीं सीलेंगे जिसमें जो प्लेन वाला हिस्ता है उसको सीलेंगे यह देखे, यहां से रख के, यहां तक हमारी यह तीरे की सिलाई है, यह देखे, इस सिलाई तक सिलना है, सिर्फ आगे नहीं बढ़ना, यह देखे, यह मैंने तीरे की सिलाई तक सिल दिया, अब इसके दूसरी साइड भी ऐसे ही सिला जाएगी, यह देखे फ्रेंड्स दोनों साइड यह देखे बिल्कुल मैंने कट से मिला के आदा है दरसिला यह देखे इस सलाई तक अब हमें क्या करना है देखे यह जो हमारा कपड़ा है अब हमें इन्हें दोनों को मिला के सिलना है यह देखे यह है जो दोनों पोर्शन इन्हें पकड यह देखे फ्रेंड्स आपस में मैंने कॉलर को अटैच कर दिया अब मैं इसको अपने चोली पे अटैच करती हूँ यह देखे यह देखे यह मैंने चोली पे भी अटैच कर दिया इसको अब मैं इसके इस साइड भी चोली पे इसे अटैच करती हूँ मैं यहां तक अटेच कर रही हम और यह बिल्कुल कट तक पूरा नहीं तो मैं इसे अटेच कर लेती में तो डेले है यह देख कि फ्रेंड्स कोल एक हमारा बिल्कुल पूरी तरह इटेच हो चुका है अब सिर्फ हमें पट्ट एक साथ इस इस तरह से लेंगे अब हमारा एंड होता है यहां पर हम फिर वापिस एक कट लगाएंगे यह देखिए अब हम इसे आपको सीधा करके दिखाते हैं एक तरफ पर तो तयार हो चुका है यह देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर आया है अभी मैं इसको सेट करके दिखाऊंगी आप फिनिशिंग देखें कितनी अच्छी आई है आसान है लेकिन थोड़ी सिलाइयां ज्यादा है इसमें थोड़ा मुश्किल लगता है लेकिन जब आप बनाएंगे स्टैब बाई कितनी अच्छी आई है तो अभी मैं इसका दूसरे साइड का अटैच करती हूँ देखिए इसको इस तरह पल्टा और पलटने के बाद यह कॉलर तो अंदर ही रह जाएगा और लेकि इस कट पक पूरी स्लाइड डालेंगे देखिए फ्रेंड्स कॉलर हमारा अटैच हो चुका है यह देखिए अब हम क्या करेंगे अब हमारी यह जो स्लाइब अच्छी है अब इसे दबाएंगे तो इसे दबाने के लिए इसके हमें उल्टी साइड जाना होगा यह देखिए चोली के उल्टी साइड आके तो यहां से इस सारे धागे को और यह सारे कपड़े को ऐसे अंदर को दबाते हुए यह देखिए होगा है श सेसे सारे Сारे कि देखिए फ्रेंट्स कोट कॉलर बनके रेडी हो गया और आप यह देखिए नीचे की फिनिशिंग आप देखिए कितनी अच्छी आई यह देखिए इसको हमें बलटनी की जरूरत नहीं पड़ेगी कि पलट पलट के प्रेस करके इसे सैट करा जाए यह जैसे ही आप कॉलर म कि इस इतनी बड़ी पट्टी के साथ बनावा है तो अफ्रेंट्स इसमें हम अपनी घेर जोडते हैं तो देखिए बीच के मार्किंग तो हमारी आई ही रखी है अफ्रेंट्स देखिए हम अपने इसके अंदर घेर में ऐसे कट लगाएंगे यह हमने कट लगाया और अपनी चोली के साथ इसे अटैच करेंगे तो यह देखिए बीच की मार्किंग तो हमारे पास आ ही रखी है आधा हम इसके इस साइड से लेंगे और आधा हम अपने इसके इस साइड से लेंगे अब फ्रेंस देखिए चोली हमारी जूड चुकी है घेर के साथ अटैच हमने कर लिया है अब देखिए अब हम इसकी फिटिंग का निशान लगाते हैं तो देखिए थर्टी फोर चेस्टी फोर प्लस किया थर्टी एट आया तो हमारे पास आगी का हिस्सा 19 हो जाता है तो दे अब के पास हमारा 16 आया है तो फ्रेंस 20 से 8 हम इधर लेंगे और 8 ही हम इधर लेंगे अब फ्रेंस इसे हम पीछे वाले के साथ अटैच करके फिटिंग डालते हैं अब फ्रेंस देखिए इसके हम आर्म होल में पाइपिन लगाएंगे तो देखिए मैंने पाइपिन काटी और इसे उल्टी साइड से रखें सीधी साइड पल्टेंगे अब देखिए फ्रेंस इस पे हम फिटिंग का स्लाइड लगाएंगे ये देखिए अफ्रेंस देखिए मीडि बन चुकी है अब हम इसकी बेल्ट बनाएंगे तो बैल्ट बनाने के लिए देखिए हमारे पास 28 कमर है तयार तो यह देखिए हमने बिल्कुल पूरा कपड़ा भी हमने देखिए 28 ही लिया है यह दो मेरे पास मैटल की चूड़ियां है क्योंकि जब हम इसके अंदर अपनी बैल्ट फसाएंगे तो यह आटोमेटिक ही दो इंच बढ़ जाएगा इसलिए हमने बिल्कुल पूरा लिया है थोड़ा भी एक्स्ट्रा नहीं लिया और यह देखे इसकी चोड़ाई हमने लिया है यह देखे चार इंच अब हम इसे इस तरह करके फोल्ड करते हैं देखे फ्रेंड्स स्लाइल लग गया है अब हम इसे सीधा करते हैं देखे फ्रेंड्स अपनी बैल्ट हमने सीधी कर लिये सीधी करने के बाद यह देखे हम इसमें अपनी मैटल में यह देखे इस तरह करके डालेंगे हम इसको यह देखे, फ्रेंड्स बेल्ट पनके बिल्कुल रेडी हो गई है, अब जब हम इसे डालेंगे, तो यह देखे, हलका सा मेटल है, मेटल इसके अंदर हलका सा दब के अंदर आ जाता है, तो यह देखे, यह हमारी बेल्ट इस तर गर के फस जाएगी, जब हम कमर में पहनेंगे देखे हमारे पास 28 कमर थी तो बिल्कुल 28 से टाइठ ही होनी चाहिए धीली नहीं होनी चाहिए तो फ्रेंड्स पेल्ट तो हमारी बन गई है अब हम अपनी फ्रॉक के अंदर लुप्स लगाते हैं देखे फ्रेंड्स लिप्स लगाने के लिए इस तर प्ट्टी काटी है प्ट्टी काटने के बाद मैं यह देखे इसको ऐसे और यह दिखिम इस तर गरकी तर फो त a आप देखे फ्रेंड्स इसके हम दो लूप्स इस तर खरके काट लें। दो लग लग और ये हमारे पास हमारी फ्रॉक है। मैंने आगे बटन अटेच कर दी है। जहां ये हमारा जोड है। ये देखे जहां पर रहे। यह देखिए यह कमर का हमारा जोड है यह रहा दोनों मिल रहे हैं तो हम आधा लूपस उपर और आधा लूपस नीचे देखिए इस तरह लगाएंगे देखिए इसे इस तरह रखेंगे और पहले तो यहां अटेच करेंगे और फेंस फिर अटेच करने के बाद हम इसे इस तर पलटके यहां अटेच करेंगे एक स्लाई उपपर आजाएगी एक स्लाई नीचे आजाएगी पेल्ड मेरी बन के रेडी तो हो गई थी लेकिन यह मेरी बेंगल, इस लुप में बन में तो कि टीचे नगया हूँ और आजाएगी जियाया हूँ दालने में मुझे बहुत दिक्कत हो रही थी तो इसी लिए मैंने एक साइड से बैंगल हटा दी और बैंगल हटाने के बाद ये देखे मैं इस लूप के अंदर मैं अपनी ये बैल्ट टालने लिए एक ही साइड के हटानी पड़ेगी दूसे साइड की उसी में चल जाएगा और फिर दूसे साइड में ये देखे इदर डाल के अब वापिस में बैंगल को उसी तर अटाइच कर देती हूं जैसे ये पहले थी देखे फ्रेंड्स कॉलर बनके बिल्कुल रेडी हो गया है बैल्ट भी हमारी तयार हो गई है और ये देखे अब हम इसके अंदर इसे डा बिल्कुल फिट होने चाहिए बैल्ट क्योंकि यहां से बढ़ जाता है कि प्रेंड्स कोट कालर बिन पनके बिल्कुल रेडी हो गया है कितना सुंदर ग्रेस आया इसके अंदर गला देखे आपको बनानी बताई है अभी आपको सुकडन लग रही है जब ये पहना जाएग तो ये कमर पे एकदम ऐसे फिट होगा तो ये बिल्कुल ऐसे आजाएगी अगे देखिए मैटल की दो चूड़ियों से मैंने बनाया है और फ्रेंड्स देखिए जितनी लंबाई से एक्स्ट्रा मेंने मोड दिया तो फ्रेंड्स आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी अपन